मंदी में हर तरफ आशंका है नौकरियों पर संकट है डर का माहौल है लेकिन कुछ लोग ये भी मानते हैं कि डर के आगे जीए यही बात इकॉमर्स सेक्टर पर भी लागू होती है इकॉमर्स, कॉंसील अफ इंडिया और चेन प्ले की रिपोर्ट में ये दावा किया गया है कि ओफलाइन सेक्टर के मुकाबले ओनलाइन सेक्टर की ग्रोध ज्यादा तेज है रिपोर्ट में दावा किया गया है कि अगले 10 साल में भारत का e-commerce मार्केट 230 अरब डॉलर तक पहुंच जाएगा इसके मुताबिक 2028 तक 40-50 करोड दुकांदारों के ओनलाइन होने का दुमान है फिलाल भारत में 10 करोड ओनलाइन दुकांदार है ये आकड़ा इस लिहाज से वाकई दिल्चस्प है कि मौजुदा मंदी में इलेक्ट्रोनिक्स आइटम्स की विक्री में काफी गिरावट आई है इलेक्ट्रोनिक्स सामानों की खरिदारी की सबसे बड़ी मंडी e-commerce को ही माना जाता है ऐसे में अगर इस सेक्टर पर इतना बड़ा भरूसा जदाय जा रहा है तो वाकई इसकी रफ्तार उम्मीद से भी कहीं स्यादा हो सकती है रिपोर्ट में दावा किया गया है कि किफायती स्मार्टफोन और इंटरनेट की स्तमाल में तेजी से e-commerce को फायदा पहुँचा है अब केवल मेंट्रो शहरों में ही नहीं बलकि tier 2 और tier 3 शहरों में भी e-commerce तेजी पकड़ता जा रहा है भारत में खपत का असली दारुमदार छोटे और ग्रामीन शहरों पर है अब अगर e-commerce सेक्टर tier 2 और tier 3 में अभी से पहुँचने लगा है तो जल्दी ही छोटे शहरों कस्मों और ग्रामीन इलाकों में भी इसकी पहुँच बढ़ सकती है अब ये पहुँच जितनी जल्दी बढ़ेगी उतनी तेजी से ही इस सेक्टर की ग्रोध भी बढ़ने की उम्मीद की जा सकती है कि मौल 91 पर जितनी हमारे नए उसर है वो जरूर अक्टिव रहें क्योंकि इस सार ये जो अप्लिकेशन है वो बहुत बड़ा ब्रांड ने वाली है तो सभी लोग उसे प्रेस्ट है प्रेस्ट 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 वी जाइवार ने वाली है